राजयोग का लाप धनलाप के प्रवल योग बुद्ध ग्रह का एक राशी से दूसरी राशी में गोचर करने में 67 दिन का समय लगता है इसमें कन्या, ब्रक्षिक, मिथुन, मकर और मेशराशी वालों को बहुत लाब मिलेगा, मान सम्मान बढ़ेगा, धनलाप के प्रवल योग है, कारोबार करियर में एक अच्छी सफलता आपको ब्राप्त होगी अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, तो कर लीजे, अच्छा सा कमेंट भी कीजे इस दोरान बुदादित्ययोग, राजयोग, भद्रयोग, राजयोग का निर्मार भी होगा जोतिश शास्तिर के अनुसार हर एक निश्चिस समय के अंतराल के बाद गिरहे अपनी चाल बदलती हैं और इस दोरान गिरहे बक्री, मारगी, उदै या फिर एक राज़ी से दूसरी राज़ी में गोचर भी करती हैं इस गिरहों की हलचल से एक राज़ी में दो ग्रह के आनिसे युति, राजयोग और शुभियोग बनते हैं जो मानव जीवन प्रत्वी के साथ राज़ीों पर गहरा प्रभाब डालते हैं सितंबर की तरह अब अक्टूबर में भी छे बड़े ग्रह गोचर करने वाले हैं इनके प्रभाब से राज़ीों पर सकारात्मक्ता और नकारात्मक्ता का असर पड़ेगा एक साथ छे ग्रह बदलेंगे अपनी चाल तो आईए जानते हैं जोतिश के अनुसार अक्टूबर में बुद्ध, शुक्र, मंगल, सूर्य, राहु, केतु का गोचर होने वाला है और सबसे एहम बात यह है कि अक्टूबर के शुरुवात में ही तीन ग्रह गोचर करेंगे वही महीने के अन्त में यानि तीस अक्टूबर को राहु और केतु भी राशी का परिवर्तन करेंगे राहु मीन राशी में गोचर करेंगे, केतु कन्या राशी में गोचर कर जाएंगे और इन गिरहों की बदलती चाल सभी बारे राशियों पर शुब अशुब असर डालती जाएगी जानते हैं किन राशियों को होगा लाब अक्टूबर में एक साथ बड़े ग्रह करेंगे गोचर बुद्ध का गोचर बुद्ध गोचर दो हजार तेस ग्रहों की राश को मार और बुद्ध बुद्धी के कारक ग्रह एक अक्टूबर दो हजार तेस को रात आट बच कर पैतादिस मिनट पर कन्या राशी में प्रवेश कर गए हैं बुद्ध ग्रह को एक राशी से दूसरी राशी में गोचर करने में 67 दिन का समय लगता है मैंने आपको पहले भी बताया इससे कन्या ब्रक्षिक मिथुन मकर और मेश राशी वालों को बहुत लाब मिलेगा मान सम्मान बढ़ेगा धनलाव के प्रवल योग हैं कारोबार करियर में एक अच्छी सफलता आपको प्राप्त होगी और इस दौरान आपके बुद्ध हदित्य योग राज योग भद्र राज योग का निर्मार होगा शुक्र गोचर दो हजार तेस में दो अक्टूबर दो हजार तेस को शुक्र सिंग राशी में गोचर करेंगे शुक्र सुन्दरता धन के कारक ग्रह माने गए हैं शुक्र का राशी परिवर्तन धनू मिथुन राशी वालों को आर्थिक लाब देगा आकस्मिक धनलाव के य कार्यों में सफलता मान सम्मान में व्रद्धी बतादी की शुक्र को सुन्दर्ता धन व्यवक का कारक ग्रह माना जाता है मंगल का गोचर मंगल तीन अक्टूबर माना जाता है सूर्य का गोचर 2023 में ग्रहों के राज सूर्य 18 अक्टूबर 2023 को प्रातह एक बजकर 42 मिनट पर तुला राशी में जाएंगे यहां पहले से मेश राशी से निकल कर मीन राशी में प्रवेश कर जाएंगे वही केतू कन्या राशी से निकल कर केतू कन्या राशी में प्रवेश कर जाएंगे राहू और केतू को पापी ग्रहवी माना जाता है राहू और केतू हमेशा उल्टी चाल से चलते हैं राहू अपनी चाल हर 18 म मैंने में एक बार बदलते हैं राहू के मीन राशी में प्रवेश्ट से कुछ राशी वालों की मुश्किलें कम होती नजर आ रही है केतु के गोचर से सिंग धनु ब्रशब राशी का विशेश लाव मिलेगा जैज श्री रादे